हेलो एवरिवन अगरा कोई पास M.I. का फोन है तो WhatsApp Notification वर्क नहीं कर रहा है तो यह को system setting है जिसको set करने के बाद problem solve तो यह जानते हैं सबसे पहले app information खोलेंगे इसके बाद phone notification में जाएंगे और इसमें सबको mark करके on कर देना है इसके बाद app setting में जाना है इसके बाद सबसे फर्स्ट यहाँ vibration को sort में डाल देना है second vibration को भी sort में डाल देना third बाले को ऐसी छोड़ देना back करने के बाद detail में जाना है और यहाँ पर देख लेना है vibration एका है या नहीं control your vibration allow that to control the vibrator यह लिखा होना चाहिए इसके बाद all permission में जाना है यहाँ आपको mark करके सब को on कर देना मेरे telephone on नहीं हो रहा इसको छोड़ देते हैं पर आपके phone में on कर लेना इसको इसके बाद other permission में जाना है और यहाँ पर सबको accept कर लेना जो accept नहीं है उसको भी back करना इसके बाद आपको security में जाना इसके बाद battery में जाए सबसे last all option app battery saver में जाना यहाँ whatsapp कोलना और इस पर node restrictions पर क्लिक कर देना इसके back करना इसके back permission में जाना auto start में whatsapp tick होना चाहिए permission में जाना यहाँ पर देख लाना vibration का कोई option है या नहीं अगर नहीं है तो छोड़ दाना इसके बाद other permission पर जाना यहाँ whatsapp पर जाना और देख लाना सारे भी सारे tick के लिए नहीं इसके बाद problem solve झाल कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल